नमस्का दोस्तों, अभी आप चैनल उपर देख रहे हैं कि एक राइसेन में जो घटना हुई है कि एक आदिवासी ने दो रख्ष कार दिये थे सागौन के, जिसकी वनिभाग के दोरा कीमत आखी गई है एक करोड़ बीस लाग, मातर दो रख्षों की कीमत एक करोड़ बीस ल हो सकती है, और उस आदिवासी के उपर यहां जुर्बाना किया गया है, कि वह तीस वर्ष का एक आदिवासी है, उसको एक क्रोड़ बीस लाग भरना है, मैं बिलकुल तह दिल से धन्यवाद करता हूँ, वनिभाग का कि आपने ऐसा कदम उठा है, और मैं यह चाहता हूँ, कि यदि उसके उपर अगर आपने लगा भी दिया, आरूप सिद्ध भी कर दिये, और उसके उपर आपने जो भी फाइन करना था, कर भी दिये, मैं राजे सरयाम, यहां से एक निवेदन करता हूँ, कि मैं भी बैतूल जीले में रहता हूँ, मैं भी आदिवासी युआ गई है, और यह दिखना यह बड़े-बड़े व्रक्षें यहां पर, तो मैं चाहता हूँ कि वन विभाग को मैं यहां से अपने 20 व्रक्ष देना चाहता हूँ, 20 व्रक्ष एक व्रक्ष की कीमत हुई 50 लाग, तो 20 व्रक्ष की कीमत हुई 10 करोड रुपए, मैं चाहता हूँ कि वन विभाग मेरे हां से ये पेड ले जा ले और जिस प्रकार से उन्होंने आखी गई ये कीमत वो मार्केट में ले जाके बेज दे इस से कम से कम वन विभाग को 10 करोड की आय प्राप्त होगी और मेरा निमेदन ये है कि उस 10 करोड में से उस गरीब आदिवासी युवा जो 30 वर्सका है उसका 1 करोड 20 लाग का जो आपके दारा फाइन किया गया है वो माप कर दिया जाए और बाकी का जितना भी बचरा है 8 करोड रुपे मैं बोल रहा हूँ कि गरीब जनता के लिए बाढ़ दिया जाए वो पैसा मुझे एक बीनी चाहिए मैं ये सब कुछ वर्क्ष आप लोगों के हवाले करना चाहता हूँ जिसकी कीमत आज आप करोड रुपे बता रहे है एक प्रकार से क्या मैं सभी जितने लोग तक मेरा ये वीडियो जा रहा है मैं आपसे निवेदन करता हूं कि क्या आज कुरोणा में व्यक्ति जैसे तैसे जी रहा है एक करोड बीस लाग दो पेड़ के क्या यह सही है अगर यह सही है तो मैं इनके इस फरमान का स्वागत करते हुए अपने यहां के इन देर सो दो सो रक्ष में से इन लोगों को जितने भी ले जाना है पूरे ले जा ले और मार्केट में यह अगर मान लोग की पचास लाग का बेचने हम बोरे पच्छी स लाग का बेचो 20 व्रक्ष हमारे हो जाते हैं 10 करोड रुपए के हम आपके दे रहे हैं आप ले जाईए और इसमें से उसको जो आपकी कीमत बताई जा रही है उस कीमत के आधार पर आप इसको बाजार में बेज दीजिए और उसमें से वो जो 1 करोड 20 लाख रुपए हैगा वहाँ उस आधिवासी युवा को आप दे दीजिए और नयाय कीजिए आधिवासी समाज के लोगों के साथ लाजेश शर्याम बैतूल मद्यपदेश हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नयी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद